Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. NAVODAYA VIDYALAYA ENTRANCE EXAMINATION की क्लासेस में आपका स्वागत है बच्चों। सो, 2016 का एक क्वेश्चन यहाँ पर है, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है। सो, हम आपको यहाँ पर डिस्कस करने जा रहे हैं कि इस 2016 के क्वेश्चन में खास क्या है। आइए देखते हैं इस क्वेश्चन को हम कैसे करेंगे। देखिए ये जो क्वेश्चन है इसमें दिया गया है, in one kilometre race B is defeated by 13 6 metre और 18 सेकेंड फ्रॉम ए। तो सबसे पहले ये जान लो कि भाई रेस कितने की थी, एक किलोमीटर की थी। तो सीन क्वेश्चन का कैसा है, मान लीजिए ये रेस है आपकी, ए से लेकर के जो बी तक का रेस है वो वन किलोमीटर का है। ए से लेके बी तक का ये जो सफ़र है ये कितने किलोमीटर का है, ये वन किलोमीटर का है। ओके, तो ये देखिए मैंने बताया कि यहाँ पर एक रेस ट्रैक है, तो ए से दोनों बच्चों ने स्टार्ट किया है रेसिंग करना और एक, एक किलोमीटर यानी कि दोनों का जो गैप है वन थाउजेंड मीटर का गैप है। अब क्या कह रहा है कि in one kilometre race B has defeated, B is defeated, sorry B is defeated by 36 metre और 18 सेकेंड। मतलब जो बी को डिफीट किया गया है 36 मीटर से डिफीट कर लिया गया है, मतलब बी जो है मात खा गया है। तो एक आप चीज को ऐसा समझ लो कि 1000 के ट्रैक में जब रेस हुई तो ए जिस समय पूरा था, बी उससे 36 मीटर पीछे था। अब मैंने रेसिंग ट्रैक बढ़ा दिया, आप ये नहीं सोचना कि पहले ये रेस ट्रैक छोटा था बड़ा क्यों हो गया। मैंने रेसिंग ट्रैक को लंबा कर दिया है, जो तो जो अपना ए पहुँच चुका है और बी इससे कितना पीछे है, 36 मीटर। क्लियर? मतलब ए जो है फाइनल पहुँच चुका है, है ना। और जिस समय ए ने कंप्लीट किया है, रेड रिबन को काटा है, उस समय बी इससे 36 मीटर पीछे है। ये तो हो गई दूरी में पीछे। एक बात है कि इसने टाइम में कितना पीछे है, तो टाइम में जो बी है वो इससे 18 सेकेंड पीछे है। कितने सेकेंड पीछे है? 18 सेकेंड। मतलब आप ये समझ लीजिए कि यदि हम बी को 18 सेकेंड और दे दें तो वो इस डिस्टेंस को कवर कर लेगा, है ना, इस डिस्टेंस को कवर कर लेगा और वो भी ए के बराबर पहुँच जाएगा। मगर बी फिलहाल पीछे है। ए ने 18 सेकेंड पहले इस पोजीशन को पा लिया है, ओके, और बी अभी यहीं पर है। तो चलिए मैं बी की स्पीड निकालता हूं। बी की क्या निकालता हूं? स्पीड। तो स्पीड इक्वल्स टू होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम। तो डिस्टेंस अपॉन टाइम, तो मैं बी की स्पीड निकालता हूं। भाई डिस्टेंस यहां पर कितनी है, 36 मीटर है, और टाइम कितने सेकंड है अपने पास में, 18 सेकंड है। तो जो बी की स्पीड निकल गई वो निकल गई टू, एटीन टू ज़ा थर्टी सिक्स, मतलब कि 2 मीटर पर सेकेंड।
सो भाई हमारे पास स्पीड आ चुकी है टू मीटर पर सेकेंड। अगर मैं देखूँ कि यदि बी इस रेस को दौड़ता तो टू मीटर पर सेकेंड से कितना टाइम लगाता बी, मान लो बी यहाँ से स्टार्ट करता तो बी कितना टाइम लगाता इस रेस को कवर करने में, पूरा कवर करने में।
Five hundred seconds.
चलिए तो देखते हैं हम बी कितना टाइम लगाता। तो बी का लगने वाला टाइम के लिए मैं फिर से फार्मूला लिखूँगा। बी के टाइम के लिए मैं फार्मूला लिखता हूँ, मैं कहानी बी की यहाँ पे लिख रहा हूँ। तो आप जानते हैं कि स्पीड इक्वल टू होता है कितना, distance upon time.
Time.
So time is equals to हो जाएगा कितना, डिस्टेंस अपॉन स्पीड। तो जो डिस्टेंस है वो कितनी है, एक किलोमीटर, मगर बाकी की कहानी क्योंकि मीटर पर सेकेंड में, इसलिए हमको लिखना पड़ेगा इसको मीटर में। सो डिस्टेंस में कितनी लिखूँगा बोलिए, 1000 मीटर। और जो बी की स्पीड है वो हम निकाल चुके हैं कितनी, टू। तो यहाँ पे मैं लिखूँगा two metre per second.
Second.
Okay, metre से मीटर कैंसिल हो जाएगा, सेकेंड उछल करके ऊपर आ जाएगा और टू वन थाउजेंड को कैंसिल करेगा तो कितना बनेगा, 500 सेकेंड। बोलिए क्लियर है?
हाँ।
ये 500 सेकेंड हमारा बन चुका है क्या, ये बन चुका है हमारा
रेस कंप्लीट
टाइम, रेस कंप्लीट करने का टाइम। किसके द्वारा, बी के द्वारा। अब ये कहा जा रहा है कि बी जो है वो रेस कंप्लीट करने से 18 सेकेंड पीछे है। कितने सेकेंड पीछे है? तो एक्चुअली यहाँ पर बी की पोजीशन कितना टाइम ले चुका होगा, टोटल लगने वाला टाइम है 500 सेकेंड और इसमें से 18 सेकेंड पीछे है, तो ये कितना है, ये है एग्जैक्टली 482 सेकेंड।
अठारह।
मतलब बी ने अभी तक जो टाइम कवर किया है वो 482 सेकेंड कवर किया है यहाँ तक। बोलिए ऐसा नो। और इतने में ही ए ने रेस कंप्लीट कर ली है, मतलब बी के हिस्से में 482 सेकेंड है और 482 सेकेंड में ही ए ने रेस कंप्लीट कर ली है। यस और नो, क्लियर? तो आंसर इसका कितना होगा, 482 second. Correct option is D, 482 second. बोलिए क्लियर है सभी बच्चों को? ओके। सो हेलो एवरीवन, एक बार फिर से नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर 72 आपकी स्क्रीन पे दिख रहा है। यहाँ पर आपको एरिया निकालना है इस पूरे के पूरे प्लॉट का, कह लीजिए गिवन फिगर बोला गया है, ऐसे अमूमन प्लॉट हुआ करते हैं, तो इनका एरिया निकालना है। बच्चे काफ़ी कंफ्यूज हो रहे हैं इस क्वेश्चन में, तो आइए हम इसका बेहतरीन सोल्यूशन आपके लिए तैयार करते हैं। तो सबसे पहले इस एरिया को हिस्से में बांटना है। बच्चे इसको हिस्से में नहीं बांट पाते, इसलिए दिक्कत फील करते हैं। तो ये देखिए 12 mm है। अब मैं आपको mm, सारे आंसर भी mm है, मतलब कुछ भी करने की जरूरत नहीं है आपको, कोई कन्वर्जन नहीं करना है, क्योंकि सारे आंसर किसमें आ रहे हैं, mm में आ रहे हैं। mm का मतलब होता है मिलीमीटर, और मैं आपको बता दूँ one millimetre is equals to होता है वन अपॉन थाउजेंड मीटर। मतलब ये जो होता है ना, ये मीटर की छोटी यूनिट है। मीटर की कौन सी यूनिट है, छोटी यूनिट है। तो one millimetre equal to one upon thousand metre. आइए इसको सॉल्व करते हैं, कैसे सॉल्व होगा देखिए। सबसे पहले ये वाला हमको प्लॉट का एरिया निकालना है, बड़े आराम से देख पाएंगे। ये 12 है, ये 6 है, तो अगर ये 6 है तो बोलिए ये भी कितना होगा, 6 एम एम होगा।
सिक्स।
मैं एम एम नहीं लिख रहा हूँ। और ये 12 है, ये ऊपर का हिस्सा इसका 8 एम एम है, तो बोलिए नीचे का हिस्सा कितना बन गया इसका, 4। बोलिए 8 प्लस 4 कितना होगा, ट्वेल्व होगा ना कि नहीं होगा? एट पर फोर फोर ट्वेल्व तो ये जो हिस्सा हमको पता नहीं था, ये हिस्सा कितना मिल गया? फोर। बोलिए ये नो?
नहीं आता।
देखिए अपने पास ये टोटल लेंथ कितनी है? ट्वेल्व है। ये टोटल लेंथ कितनी है यहाँ से यहाँ तक?
Twelve.
ट्वेल्व है। ट्वेल्व के सामने भी तो ट्वेल्व होना चाहिए ना, बिकॉज रेक्टेंगल है। तो ट्वेल्व के हिस्से में से ये वाला हिस्सा एट निकल चुका है, तो ये वाला हिस्सा कितना बचा?
Four.
फोर, बिल्कुल सही। सो ये हमारा हिस्सा फोर बन चुका है। अब हम मल्टीप्लाई करेंगे इसका length into breadth area. So twelve multiply by six, six seven जा सेवेंटी टू, तो मैंने गलती से सिक्स सेवन जा बोल दिया, सिक्स ट्वेल्व जा या ट्वेल्व सिक्स जा सेवेंटी टू। ओके, तो सेवेंटी टू एक्चुअली कितना आएगा? एम एम स्क्वायर। कितना आएगा? एम एम स्क्वायर, बिकॉज ये भी मिलीमीटर है, ये भी मिलीमीटर।
Square.
जब आप मिलीमीटर इंटू मिलीमीटर करते हैं तो कितना आएगा? मिलीमीटर का स्क्वायर।
Square.
और एरिया हमेशा स्क्वायर में होता है, भले वो मीटर स्क्वायर हो, सेंटीमीटर स्क्वायर हो, फिट स्क्वायर हो, कुछ भी का स्क्वायर हो, मगर एरिया हमेशा किसमें होता है? स्क्वायर में, क्योंकि वो लेंथ इंटू लेंथ के मल्टीप्लाई से बनता है।
Square में।
किससे बनता है? लेंथ इंटू लेंथ के मल्टीप्लाई से। कोई भी आप मल्टीप्लाई करेंगे लेंथ इंटू ब्रेड्थ, तो समथिंग आपके पास लेंथ रहेगी लाइक टू मीटर और ब्रेड्थ आपके पास समथिंग रहेगी like three metre. So two three ज़ा सिक्स तो हो गया, और साथ में ये क्या बनेगा? मीटर स्क्वायर। तो इसलिए यहाँ पे मिलीमीटर, फिलहाल मिलीमीटर स्क्वायर बनेगा। नेक्स्ट अगले सेगमेंट की बात करते हैं। देखिए ये वाला एरिया तो कवर हो चुका है, अब ये वाला एरिया देखते हैं। ओके, ये वाला एरिया क्या है? तो इस एरिया को हमको निकालना पड़ेगा। मगर अब हमारे पास प्रॉब्लम ये है कि हमें, ओहो कोई प्रॉब्लम नहीं है भाई, ये दे रखा है। बोलिए इस वाले की लेंथ कितनी है?
Six.
सिक्स एम एम। पूरा बोलिए कितने एम एम है?
Six M M.
सिक्स एम एम। और ये कितना दे रखा है? फोर एम एम। तो सिक्स मल्टीप्लाई बाई फोर, कोई दिक्कत है क्या? तो ये वाला एरिया सेवेंटी टू आ चुका है और ये कितना आ जाएगा बोलिए? सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर।
Twenty four.
ओके, यहाँ तक तो कोई समस्या नहीं है। अब समस्या आना शुरू होने वाली है, अब प्रॉब्लम आना शुरू होने वाली है। देखिए भाई लेंथ की बात की जाए तो हम यहाँ तक की लेंथ निकाल चुके हैं। ये वाला जो लेंथ है ये निकल चुकी है सिक्स। बोलिए ऐसा नो।
Yes.
ये वाली लेंथ, ये वाला हिस्सा भी सिक्स था, इसलिए यहाँ तक की लेंथ भी कितनी है बताइए?
Six.
सिक्स है। मगर यहाँ से लेकर के यहाँ तक के टोटल ट्वेंटी एम एम दे रखा है, और बच्चों को कंफ्यूज करने के लिए ट्वेंटी एम एम नीचे ही लिख रखा है कि इतने से हिस्से को बच्चे ट्वेंटी मान लें। क्लियर है ना? इतने से हिस्से को क्या मान लें? ट्वेंटी।
Twenty.
भाई भला क्यों मानने, ऊपर सिक्स लिखा है तो नीचे ट्वेंटी, मतलब ट्वेंटी पूरे का है, ट्वेंटी पूरे का है।
पूरे का।
तो चलिए जोड़ते हैं इतने वाले हिस्से को, सिक्स प्लस सिक्स कितना हो गया, और ट्वेंटी में से ट्वेल्व गए तो ये वाला हिस्सा कितना बचा?
Twelve. Eight millimetre.
एट मिलीमीटर। ये वाला हिस्सा हो गया एट एम एम। तो फिलहाल हमें इतने हिस्से से काम है, ये वाला हिस्सा एट एम एम। ओके, इसको मैं कलर कर देता हूँ ग्रीन कलर। ये देखिए एट एम एम से हमें काम है।
चलिए ठीक है, एट एम एम से हमें काम है, डन। अब एट एम एम से हमें काम है और हम निकालना चाहते हैं ये पूरी की पूरी हाइट, ये पूरी की पूरी हाइट। आप देखिए ये जो इसके सामने है, है ना, ये इसके सामने है, ये भी इसके सामने है, बिल्कुल मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है? ये भी फोर है और ये भी कितना है, फोर। अगर ये इसके सामने है, मैच अगर हो रहा है, मगर मुझे मैच होता सा दिख नहीं रहा है, इसलिए मैं रिस्क नहीं लूँगा। क्लियर है ना, मैं इस पर रिस्क नहीं लूँगा। मैं यहाँ पे मेरे को इसके सामने इसने देर तो रखा है, बट मुझे ऐसा लग रहा है कि फोर ये नहीं होना चाहिए। चलिए कोई बात नहीं, हम निकाल लेंगे उसको। आइए देखते हैं कैसे निकलेगा। ये हमारे सामने दे रखा है कि ये टेन एम एम है। कितना है ये?
Ten
ten एम एम है। ओके, तो ये टेन से बाकी जो बचेगा वही होगा, तो वो हमें निकालना है। बट यार इसको तो हम निकाल चुके हैं, याद करो भाई ये कितने एम एम था, फोर था ना, तो भाई ये भी कितना है, ओ हो हो, कहाँ चला गया हम लोग का दिमाग भाई।
four four
फोर तो ऑलरेडी हमने निकाल रखा है ना, तो ये तो रेक्टेंगल ही है भाई, फोर ही होगा। बोलिए क्लियर?
हाँ
ओके, तो ये फोर हो चुका है और ऊपर कितना है, टेन है। ऊपर कितना है, टेन।
ten ten
तो फोर प्लस टेन कितना हो गया, fourteen.
fourteen fourteen
four plus ten कितना हो गया? अब मैं एक नया रेक्टेंगल बना रहा हूं, आप देखना, ये एक नया रेक्टेंगल बन गया, बन गया, बन गया ना। ये वाली लेंथ कितनी है, एट, तो ऊपर वाली भी लेंथ कितनी हुई, एट, और ये फोर है तो एट फोर जा बोलो कितना हो गया भाई साहब, सॉरी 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 फोर और प्लस टेन, फोर्टीन एट जा कितना हो गया
eight fourteen eight जा one four fourteen into eight equals to
बताइए, वन हंड्रेड ट्वेल्व।
one hundred twelve
भाई टेबल याद कर लो, है ना, सबको याद करनी चाहिए टेबल ट्वेंटी तक की एटलीस्ट। तो वैसे अच्छी आदत है कि ट्वेंटी फाइव तक याद करो, मगर ट्वेंटी तक तो कर ही लो। So four multiply by ten, sorry four bar bar four बोल देता हूँ, fourteen multiply by ten, because this four and this ten become fourteen. ये टेन टोटल लेंथ कितनी हो गई, fourteen.
fourteen multiply by ten
Fourteen multiply by eight, fourteen multiply by eight, यहाँ से लेकर के यहाँ तक का हो गया लेंथ फोर्टीन और ब्रेड्थ हो गई eight, so fourteen into eight equals to one hundred.
twelve हाँ
अब तो सही बोला ना मैंने। चलिए अब आगे आते हैं भाई साहब, देखते हैं क्या क्या है क्या क्या नहीं है। हमें ये लेंथ पता करनी है। टोटल सिक्सटीन थी भाई साहब, जिसमें से एट कट ली, यहाँ एट कट ली तो यहाँ पर कितनी बची, एट बची।
एट बचे eight
बहुत शानदार, बहुत शानदार, ये एट हमारे पास बची है। ओके, मगर और कुछ होने वाला देखो भाई साहब, यहाँ पे ये टोटल लेंथ यहाँ से यहाँ तक कितनी है, सिक्सटीन।
sixteen sixteen
कितनी है ये, सिक्सटीन, और ऊपर से ये टू एम एम का छोटा सा गैप दिया गया। तो यदि मैं इसके पैरेलल एक डिज़ाइन करूँ, यहाँ पे एक डॉटेड लाइन डिज़ाइन करूँ, तो अगर ये टू है तो इसके ऊपर भी कितना बनेगा, टू, और ये एट में टू कट लिया तो ये जो बचा वो कितना हो गया, सिक्स बच गया, बच गया ना, क्लियर है।
six हाँ
हाँ, अब देखो भाई साहब, यहां से यहां तक का जो गैप है पूरा का पूरा, ये गैप कितने एम एम है, सिक्स एम एम है।
Six M M.
कितने एम एम है?
Six M M.
ये सिक्स एम एम है, तो यहाँ भी जो होगा यहाँ तक का सिक्स एम एम होगा। ओके, तो मैं कट लगा देता हूँ यहाँ पे, ये हो गया अपने पास में सिक्स एम एम, क्लियर है ना? तो टोटल सिक्सटीन था, सिक्सटीन में से ये वाला हिस्सा नीचे का कितना हो गया?
Six.
सिक्स, तो ऊपर का कितना बचा?
Ten.
बिल्कुल सही, यही था इस क्वेश्चन में मेन पंच यहीं पर है। ये वाला जो हिस्सा बना वो कितना बच गया?
Ten.
टेन बच गया, ठीक है ना। नहीं तो एक आपके पास दूसरा तरीका भी है, एक आपके पास क्या है दूसरा तरीका भी है कि आप इस वाले रेक्टेंगल को अलग से सॉल्व कर लो, है ना। इस वाले रेक्टेंगल को आप अलग से सॉल्व कर लो। कैसे सॉल्व करोगे देख लो भाई, कैसे सॉल्व करना है यदि आपको, तो आप देख सकते हो। चलिए, यदि ये देखिए आपके पास ये जो लेंथ है ये आपके पास कितनी है बोलिए, इसकी लेंथ कितनी मिली है आपको? टेन मिली है, बिकॉज ये टेन है तो ये भी कितना है?
Ten.
टेन है, तो ये हो गई टेन, क्लियर। ये हो गई कितनी? टेन। और ब्रेड्थ इसकी कितनी निकाल चुके हो यहाँ तक की? सिक्स, तो टेन इंटू सिक्स कितना हो गया?
Six. Sixty.
सिक्सटी। तो यहाँ वाला एरिया कितना आ गया? सिक्सटी। कहाँ तक का निकला ये? यहाँ तक का निकला है, ध्यान दीजिएगा, यस और नो। अब बची ये बड़ी वाली कॉलम, बची ना, हम्म, तो कितना बचेगा बोलिए?
Sixteen two जा
सिक्सटीन टू जा thirty Two, thirty two.
thirty two.
अब हमारे पास चारों सेगमेंट के एरिया बन के आ चुके हैं। सबसे पहला एरिया कितना है बोलिए? सेवेंटी टू। सबसे पहला एरिया कितना है?
Seventy two.
सेवेंटी टू एम एम। मैंने बार बार मिलीमीटर स्क्वायर में नहीं लिख रहा हूँ, एम एम स्क्वायर एक्चुअली बेटा, तो मैं उसको बार बार नहीं लिखूंगा, आप लोग ऐड कर लीजिएगा। सेवेंटी टू एम एम स्क्वायर। चलिए फिर उसके बाद कितना है? ट्वेंटी फोर है ना भाई, ट्वेंटी फोर। फिर इस वाले पार्ट का कितना है? One hundred twelve, one one two.
One hundred twelve.
और फिर इस पार्ट का कितना है भाई साहब? सिक्सटी है, सिक्स जीरो सिक्सटी।
Thirty two.
और लास्ट वाले पार्ट का कितना है? थर्टी टू। तो two plus four six, six plus two eight, eight plus two ten, eight plus two ten, ये नो।
Four six six two eight eight zero zero one one ten
यहाँ पे कैरी ओवर कितना आ गया? One. Seven plus one eight, eight plus two ten, ten plus one eleven, eleven plus six plus six seventeen, seven plus seventeen plus three twenty, twenty का जीरो कैरी आ गई टू, टू प्लस वन कितना?
twenty eleven six seventeen
Three hundred square centimetre. Question option square millimetre, sorry sorry M M square है ना, एम एम स्क्वायर भी लिख सकते हैं या आप इसे लिखें चाहें तो थ्री हंड्रेड स्क्वायर मिलीमीटर, आप ऐसा भी लिख सकते हैं, जो आपको मन करे आप लिख दो, जो अच्छा लगे आपको।
three hundred square
स्क्वायर एम एम लिख दो या मिलीमीटर स्क्वायर लिख दो। जैसे कि वॉल्यूम जब आप पढ़ते हो ना आप लोग, तो जैसे लिखते हो ट्वेंटी सेंटीमीटर क्यूबिक, तो उसे सीसी भी लिखा जाता है। ट्वेंटी क्या लिखा है? सेंटीमीटर क्यूबिक, उसे सीसी भी लिखते हैं, यस और नो। और आप चाहें तो इसे ट्वेंटी सेंटीमीटर क्यूबिक भी लिख सकते हैं, दोनों ही सही हैं। कुछ लोग सीसी भी लिखते हैं, कुछ लोग सेंटीमीटर क्यूबिक भी लिख सकते हैं।
centimetre
ओके, एनी प्रॉब्लम?
no.
तो ये रहा इसका, इसका डिटेल सोल्यूशन। आई होप आपको बहुत अच्छी समझ में आ गया होगा। चलते हैं नेक्स्ट डाउट की ओर। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्या है। The capacity of a water tank is 36 kilolitre. मतलब यदि कोई आपके पास में वाटर टैंक है, उसको जो फुल भरता है वो 36 किलोलीटर में फुल भर जाता है। ओके, ये मान लीजिए कोई वाटर टैंक है और ये 36 किलो लीटर में फुल भर जाता है, मतलब इसका जो कंप्लीट वॉल्यूम है वो है 36 किलो लीटर। तो आप इसको चाहो तो, हालाँकि एक मिनट, इसके ऑप्शन में लीटर किलो लीटर कुछ होना चाहिए, मगर मेरे ख्याल से ऑप्शंस किलो लीटर में होंगे पूरे, इसलिए कुछ लिखा नहीं है, नहीं तो इनको बोलना चाहिए यहाँ पे ऑप्शंस में, है ना, कि भाई आपका आंसर किसमें है, लीटर में है कि किलो लीटर में है। तो मेरे हिसाब से ये सब के सब किलो लीटर में है। एनीवे, है ना, एल स्मॉल रहता है, kilo capital litre, kilo litre, है ना, के भी स्मॉल रहता है, सॉरी। तो ये किलो लीटर है। ये आपके पास क्या है, कैपेसिटी है, बढ़िया है, अच्छी बात है, किलो लीटर। अगर इसको लीटर में कन्वर्ट करना होता तो मुझे 36 और 1 किलो मतलब कि 1000 किलो एक सफिक्स होता है जो लगाया जाता है, है ना, क्वांटिटी को बढ़ाने के लिए, so into litre, so 36,000 litre. फिलहाल इसकी ज़रूरत नहीं है। क्या कह रहा है, नाउ इट इज़ हाफ, तो ये जो टैंक है फिलहाल आधा भरा हुआ है, मतलब इसका जो न्यू वॉल्यूम है, है ना, अभी जो हमारे पास वॉल्यूम है V half, V H equal to कितना है, 36 किलो लीटर का आधा, मतलब कि कितना भाई साहब, 18 किलो लीटर ये हमारे पास है।
Eighteen kilolitre.
क्या कह रहा है, one third of the water is taken out, जितना पानी इसके अंदर भरा हुआ है 18 किलो लीटर का वन थर्ड, मतलब one third of V half, इसका वन थर्ड भाई, तो वन थर्ड ऑफ 18 किलो लीटर कितना हो गया, 6 किलो लीटर।
Six kilolitre.
6 किलो लीटर पानी इसने बाहर निकाल दिया। तो मान लीजिए 6 किलो लीटर पानी जो है बाहर निकाल दिया गया, इतना पानी बाहर निकाल दिया गया है, six K L, six kilo litre पानी बाहर निकाल दिया गया। तो पानी बचा कितना, तो टोटल कितना था, 18 किलो लीटर था, और निकाला कितना, 6 किलो लीटर, तो बच कितना गया, 12 किलो लीटर बच चुका है। मतलब ये जो नीचे पानी भरा हुआ है इसके पास 12 किलो लीटर पानी भरा हुआ है। अब कह रहा है कितना पानी मिलाया जाए, then how much water will be given to the tank fill completely. अगर हम कितना पानी मिला दें कि ये टैंक कंप्लीट हो जाए, तो 36 किलोमीटर, किलो लीटर पूरा भरना है, और है कितना, 12 किलो लीटर, तो कितना भरना पड़ेगा भाई, amount needed, we need, volume जो नीड करता है वो कितना है, 36 kilo litre minus 12 kilo litre, answer 24 kilo litre.
Twelve. Thirty six minus
तो मतलब यदि आप इसमें 24 किलो लीटर पानी डाल दोगे तो ये पूरा भर जाएगा। तो करेक्ट ऑप्शन इसका क्या है, A is the correct option. चलिए ताला लगाइए ए पर, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। A bus started at 9:45 AM with a speed of 80 kilometre per hour, when it will reach destination which is 3300 kilometre away. चलिए तो आपको बताना है कि कितना टाइम लगेगा। देखिए इसको 9:45 पर ये बस स्टार्ट हुई है, ठीक है ना, और ये कितना चल के जा रही है, 300 किलोमीटर चल के जा रही है। किस स्पीड से चल के जा रही है, ये जा रही है 80 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से ये बस दौड़ रही है। तो सबसे पहले मैं रास्ते का टाइम लगाता हूं कि टाइम कितना लगेगा। तो वही formula, speed equal to distance upon time, speed equal to distance upon time. So time is equals to कितना हो गया, time is equal to distance by speed.
Distance upon speed.
Distance upon speed. So time equal to distance upon speed. तो डिस्टेंस हमारी कितनी है? 300 किलोमीटर, ओके, और स्पीड कितनी है? 80 किलोमीटर पर आवर। तो 80 किलोमीटर पर आवर, किलोमीटर से किलोमीटर का कैंसिल कर दीजिए, आवर पलट के ऊपर आ जाएगा 300 अपॉन एट आवर, सॉरी 80 आवर। जीरो से जीरो कैंसिल हो गया, कुल मिला के कितना बच गया? 30 बाई एट आवर।
Thirty by
और ज़्यादा काटूँगा मैं, 2 से 4 टाइम्स, 2 से कितने टाइम? 15 बाई, तो 15 बाई फोर आवर, 15 बाई फोर आवर। तो अब देखिए 15 बाई फोर आवर को हमको टोटल आवर्स में बदलना है कि 15 बाई फोर आवर कितने आवर होंगे कंप्लीट। तो 15 अपॉन 4 कर दीजिए, है ना, 15 अपॉन 4, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, यहाँ कितना बच गया?
three या twelve
3 बच गया, क्लियर है।
three S
डेसिमल लगाइए, जीरो लगाइए, ठीक है ना। फिर कितना आएगा ये देखिए, फोर सेवन जा ट्वेंटी
eight हाँ decimal
एट, ये सो नो, फोर सेवन जा ट्वेंटी एट। एक मिनट, सॉरी मैं कुछ गलत कर रहा हूँ यहाँ पे, इसके आगे नहीं जाना आपको, फोर थ्री जा ट्वेल्व के आगे नहीं जाना आपको, है ना, फोर थ्री जा ट्वेल्व और यहाँ पे कितना आ गया?
three S three upon four
यस 3। तो आपके पास जो टाइम मिल गया वो कितना मिल गया आपको? 15 बाई फोर था आपके पास आवर, और 15 बाई फोर को आपने मिक्स फ्रैक्शन में क्या लिखेंगे? Three is to three by four, three is to three by four या three plus three by four hour, three plus three by four hour, मतलब three hour complete and three by four hour incompleted hour. भाई 3 घंटे तो अपने आप में कंप्लीट होंगे और थ्री बाई फोर आवर अपने आप में कंप्लीट नहीं है। जैसे, जैसे आप 20 मिनट बोलेंगे तो 20 मिनट जो होता है वो 1 आवर का 1/3 है, वन बाई थ्री आवर कहलाता है, है ना। तो इसको एक्चुअली अपन को अब बदलना पड़ेगा मिनट में भाई साहब। तो 3 hour plus three by four, और 1 आवर में कितने मिनट होते हैं? 60 मिनट होते हैं।
sixty
तो लियो भाई कैंसिल कर दिया, तो कितना हो गया?
forty five नहीं नहीं फोर्टी फाइव कहाँ fifteen
45, नहीं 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 नहीं, 15 हुआ ना भाई, 15 हुआ। सो 15 थ्री जा टोटल 45 होना था, ओके 45 मिनट। तो टोटल आपके पास टाइम कितना हो गया? 3 आवर एंड 45 मिनट, इतना टाइम लगा बस को। तो हमारे पास जब हम चले थे वो 9:45 था, तो 9:45, 9:45 में 3 आवर 45 आपको जोड़ना है, है ना। तो थोड़ा टेक्निक से जोड़िएगा, सबसे पहले 1 आवर, फिर 1 आवर, फिर 1 आवर, बोलिए ऐसा नो। 9 के बाद 10, 10 के बाद 11, 11 के बाद कितना? 12। तो 3 घंटे के बाद आपका टाइम हो चुका है कितना?
twelve forty five
12:45, बोलिए ऐसा नो। अब इसमें आपको 45 मिनट जोड़ने हैं, ये सुनो। तो 45 मिनट ऐसे डायरेक्ट मत जोड़ देना, नहीं तो वो 90 के पार चला जाएगा और 90 मिनट तो होते ही नहीं है। तो 45 मिनट को एक काम करो, आप 15 मिनट में पहले बदलो और फिर 30 मिनट में बदलो, बोलो यस नो।
yes
तो देखिए बारह पैंतालीस, ट्वेल्व फोर्टी फाइव में 15 मिनट जुड़े तो कितने बज गए? 1 बज गए, बोलिए यस नो। और 1 बजने के बाद 30 मिनट और हो गया, ठीक है तो देखिए चले थे एएम और लग गया पीएम।
One
क्या लग गया?
P M.
पीएम। लगा कि नहीं लगा? क्योंकि रात के 12 बजे के बाद लगता है एएम और दिन के 12 बजे के बाद लगता है पीएम। तो 130 ओके, टोटल जो टाइम हो जाएगा 130 कितना हो जाएगा एएम की पीएम?
P M.
पीएम। तो देखिए 130 पीएम आफ्टर ओ क्लॉक आफ्टरनून। तो मगर चलो अच्छी बात है, इसमें लोगों ने इजी दे दिया है, मगर यहीं कहीं बच्चों के लिए 1:30 पीएम लिख देता और 1:30 एएम लिख देता तो बहुत सारे बच्चे इसमें 1:30 एएम भी कर सकते थे। ओके, बट हमने आपको बता दिया यहाँ पे कितना होगा ये 1:30 पीएम या दोपहर के डेढ़ बजे, दोपहर के एक बज के तीस मिनट। बोलिए क्लियर है एकदम?
हाँ।
अच्छे से समझ में आया कि नहीं आया? देखिए टाइम टोटल कितना लगा था, तीन घंटे कंप्लीट टाइम था और three upon four hour incomplete था।
हाँ।
तो इनकम्प्लीट आवर को हमने किसमें बदल लिया? मिनट में। किसमें बदल लिया?
मिनट में मिनट।
मिनट में। और याद रखिएगा डिवीजन यहीं पर रोकना है, मैं तो चला गया था डेसिमल का करने, वो तो उसमें तो अपन परेशान हो जाते है ना।
हाँ।
तो सीधे जहां पर डिवीजन गया वहीं पर रोक दीजिए, है ना। Three S two three by four क्या बन गया था? Three S two three by four.
Four.
और three S two three by four को आप लिख सकते हैं three plus three by four. क्या लिख सकते हैं?
Three plus three by four.
थ्री बनेंगे कंप्लीट आवर और ये बनेंगे इनकम्प्लीट आवर। तो हमारी लड़ाई किससे है? इनकम्प्लीट आवर से, ठीक है ना। उनको हमने बदल लिया मिनट में और हो गया काम तमाम।